कववे के बताए हुए ये चोदा सुभ संकेत जो वाकई में होते हैं बिलकुल सही सगाई आज के इस वीडियो मैं आप बताए हुआ कववे के बताए हुआ कैस चोदा ऐसे संकेत के बारे में जो बिलकुल सही होते हैं सबस्क्राइब और आप देख रहे हो Honest Life Motivations इस दुनिया में कववा एक ऐसा पुराणी है जिसे किसी अच्छे या बुरे की जानकारी उसके घटने से पहले हो जाते है दरसल प्राचीन समय से ही हमारे समाज में कववे को लेकर सुब असुब सगुन अब सगुन इत्यादी से जुड़े बातों का उलेक किया गया आपको बता दे कि सगुन सास्त्र में कववे से जुड़ी अनेक रोचक जानकारियों के बारे में बताया गया ऐसे में आज हम आपको कववे से जुड़ी 14 सुभ संकेत के बारे में बताने वाले हैं ध्यान से सुनिएगा और ये आप नोटिस भी कर सकते हैं कि आपके लाइफ में ये चीजे जो है बहुत अपने इस चीज को फील भी किया होगा, महसूस भी किया होगा तो इसमें 14 संकेत क्या-क्या है तो पहला जो संकेत है कि कववे को लेकर ऐसी मानेता है कि यदि कववा भूमिक होता हुआ नजर आए तो भारी धन लाव होता है जी हाँ गाईज, यदि कववा मुह में रेत, अनाज, गिली मिट्टी या फल फुल भर कर आपके घर ले आए तो यह आचानक से धन प्राप्ति के संकेत होते हैं तीसरा जो है वैसाक के महीने में यदि कववा हरे भरे विर्च पर अपने घोषले का निर्मान करें तो यह बारिस होने का संकेत भी देता है चौथा यदि सुयोदे के समय कववा आपके घर के सामने बोलता है तो यह आपके प्रतिष्ठा और धन में विर्दी का सूचक्त होता है पाचवा यह अत्रा के समय यदि कववा आपके सामने किसी बरतन में मुह दुबा कर पानी पीड़ा वर नजर आ जाए तो यह धन लाव के संकेत देता है और आपकी यात्रा भी मंगल में होती है छठा प्राता काल में यहने कि सुबह सुबह यदि कववा आपके पैर को सपर्स कर जाए तो यह आपकी उन्नति और धन प्राप्ति के संकेत होते हैं साथवा ठीके दोपार से पहले यदि कववा पुर्व या उत्तर दिसावर से पेड़ पर बैठे कववी की आवाज सुनाई दे तो इसे स्त्री सुख का भी संकेत माना जाता है आठवा सुख सुख सो कर उठने के बाद यदि कववा आपके घर पर आकर काउं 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 की रट लगाता है तो यह किसी अतिति के आगमन का संकेत आपको दे देता है नौवा जो है नाइन्थ वाला रास्ते में यदि दो कववा तोरन पर बैठे हुए नजर आ जाए तो यह मनोवांचित फल मिलने का संकेत होता है दसवा जो है यात्रा पर जाते समय यदि कववा आपके दाहिनी तरफ से निकल कर उसी तरफ उड़ता हुआ चला जाए तो आपके कारे पूर्ण होने का संकेत दे देता है ग्यारहवा जो है रास्ते में जाते समय यदि कववा यदि तोरन पर बैठा नजर आए तो उसे मनोवंचित उनों कामना पूरी होती है बारहवा यदि इस्तरी के सीर पर पानी का घड़ा रखा हुआ हो और उस पर कववा आकर बैठ जाए तो यह उस्तरी के लिए सुब संकेत माना जाता है और तेरहवा जो है यदि कववा अपनी चोच में किसी वस्तर का टुकडा लेकर उड़ता हुआ नजर आ जाए तो यह आपके लिए सुब संकेत दे देता है लास्ट में जो है 14 नमबर लास्ट बट नोट दे लिस्ट रास्ते वेधी कववा आप अपने मुव में रोटी का टुकडा या मांस का टुकडा लिये दीखे जाए तो यह आपके इक्षा पूरी होने का संकेत देता है आज की वीडियो में आपको बदाया है चुबास से जोडी 14 संकेत जो की आप लोगो पूर ने इसको नोटिस किया होगा तो फिलहाल कैसा लगा वीडियो बताना निचे कमेंट करके और कमेंट में जरूर बताना कि आपको यह वीडियो कैसा लगा थैंक्स फोचिंग वाशि झाल